मुझज़परपूर जिलाव भोक्ता आयोग ने अपने एक महत्वपूर्ण फैसले में एक इंसौरंस कम्पनी को 27 लाख रुपे का भुक्तान करने का आवीज दिया है मीनापूर थाना चेत्र के मुसा चक गाउं है वहीं के एक विट्नी है विजय कुमार उन्होंने बैंक से लोन लेकर के अपना एक मधुमक्खी पालन का एक वेवसाय प्रारंभ किया लेकिन उसमें हुआ यहां कि उनका बाढ़ में पूरा जब उनका गाउं जब बाढ़ के च सबका उन्हों ने बीमा करवाया हुआ था बीमा कमपनी के पास इन्हों ने क्लेम किया बीमा कमपनीने इस बात को माना की नहीं आपके यहां बाढ़ के करन में इस तरह का घटना हुआ है लेकिन हम पैसा जो है इसलिए नहीं देंगे कि आप हमको लेड से सुचित किये LYए था और वो कहा कि नहीं सोहम को 24 घंटा के अंदर में सुचित किजिए हम लोग जी लाग को कंजुमर कोट में हम लोगों ने आविदन दिया जिस पर सुनवाई हुई यह मामला दू साल तक ले सुनवाई हुआ इस पर और दो साल के बाद में इसमें निरिणाय आया है अगर 27 लाख रुपया जितना का बीमा था उस पूरे बीमा किरासी को बीमा कमपनी को मुहया कराना है साथ ही साथ अगर नियत समय अबधी में अगर 27 लाख रुपया का भूपतान बीमा कमपनी के दोरा नहीं के जाता है तो उनके उपर में 6% वारसिक भी लगेगा उनको देना पड़ेगा और 40,000 रुपया अलग से उनको मुआपजा के तोर पर भी देना पड़ेगा तो यह हम मानते हैं कि जिला भूपता आयोग मु आपनी नियायएक संघर्स कर रहे हैं और लड़ रहे हैं उनके लिए यह काफी मील का पथर यह जज्जमेंट है और हमें उमीद है कि कोट का जज्जमेंट आ चुका है तो हमें पूरा विश्वास है कि आने वाले समय में वीमा कमपनी के दोरा पूरा पैसा का भूकतान जो कोट का आदेश हो चुका है मेरा परचे हुआ एसके जहां मानवाद हिकाराथी वक्ता सिविल कोट मुझाफर पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्